नमस्कार, I welcome you all again to Samar-ized my YouTube channel. Videos पसंद आ रहे हों तो फॉलो, सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। आज कॉमरेड अर्नेस्टो चे गुवेरा का बानबेवां जन्मदिन है। आज होते तो बानवे साल के होते, बहुत पॉसिबल उम्र है, नहीं रहे, लेकिन जितना रहे उसमें जो छाप छोड़ के गए, जो बहुत बड़ी छाप छोड़ के गए, उसको याद करने का दिन है, उसको सेलिब्रेट करने का दिन है। तो आज बात करेंगे कॉमरेड अर्नेस्टो गुवेरा के जीवन पे। एक सबसे पहले एक दिलचस्प बात कि उनके नाम में कभी चे नहीं था, चे उनका चुना हुआ तखल्लुस भी नहीं था। चे उनका नाम कैसे पड़ा? चे उनका नाम ऐसे पड़ा कि जब ग्वाटेमाला में वो क्रांति की कोशिशें, क्रांति को बचाने की कोशिशें कर रहे थे, रिपब्लिकन पार्टी की सरकार का जब तख्ता पलट किया था, अर्बेंच की सरकार का, जैकब अर्बेंच की सरकार को अमेरिकी सरकार ने बाकायदा सेना भेज के तख्ता पलट करवाया था। उसके प्रतिरोध के दौरान उनका जो बातचीत करने का स्टाइल था, तो जैसे बहुत लोग बोलते हैं, जैसे कनाडा में एह बोलते हैं या हम लोग आ बोलते हैं या कुछ ऐसे, तो वो चे बहुत बोलते थे, चे, और इस तरह उनका नाम चे पड़ा और फिर वो चे नाम अस्थाई हो गया। तो मतलब ये भी एक अद्भुत छोटी सी कहानी। खैर, चे, चे का जन्म हुआ उन्नीस सौ अट्ठाईस में, फोर्टीन्थ जून को, चौदह जून को, अर्जेंटीना के एक ठीक ठाक खाते पीते परिवार में, जो स्पेनिश परिवार था, लेकिन जिसका जो मूल है, मतलब जो उसकी जो एंसेस्ट्री है वो आयरलैंड तक जाती थी और पढ़ा लिखा परिवार था। स्पेनिश सिविल वॉर में इनके पिता की जो पूरी सहानुभूति है वो पूरी की पूरी सहानुभूति रिपब्लिकन्स के साथ थी, तो एक क्रांतिकारी परिवेश भी था, वो उनको विरासत में मिला। पढ़ने लिखने की बहुत सारी सुविधाएं थीं। घर में लोग कहते हैं कि तीस हजार के आसपास किताबें थीं, तो ये पांचों भाई बहन पढ़े लिखे भी खूब। बचपन से अस्थमा था, उससे टकराए और उससे क्या खूब टकराए, एथलीट बने। उसके बाद चेस वगैरह खेलना शुरू किया और पढ़ने के साथ मतलब जो एक सबसे बड़ी बात है कि चे ने केवल पढ़ाई नहीं की, मतलब वो एक उनके अंदर कुछ एक बहुत ही अलग बात थी। उन्होंने जैसे पेंटिंग्स बनाई और अरिस्टोटल की, अरस्तु की और गौतम बुद्ध की, और उनका तुलनात्मक अध्ययन किया। एक मेडिकल आप उसको एक्सपेरिमेंटेशन कह सकते हैं। मतलब ये अभी मैं सोलह पंद्रह साल के चे की बात कर रहा हूँ। खैर, उसके बाद अपना अस्थमा भी उसके पीछे एक बड़ा कारण था, लेकिन उसके आगे भी और भी जाके एक पूरी ह्यूमैनिटी के लिए जो कंसर्न था उनका, मेडिकल साइंसेस की पढ़ाई ज्वाइन की ब्यूनस आयर्स में।
1950 में मतलब एक निकल पड़े जब कॉलेज बंद था तो 4500 किलोमीटर से ज़्यादा की यात्रा की रूरल जो अर्जेंटीना था मतलब जो ग्रामीण अर्जेंटीना था, और वहाँ पे क्या हैं चीज़ें, कैसी हैं चीज़ें, देखी, गरीबी देखी और बहुत प्रभावित हुए। ये चे के एक बुद्धिजीवी चे से, एक डॉक्टर चे से क्रांतिकारी चे बनने की शुरुआत थी। उस चे बनने की शुरुआत थी जिसको बाद में कहना था सार्त्र को कि हमारे समय का वो सबसे पूरा इंसान था, जिसको बाद में हमको समझना था कि शायद वो सभी समयों का सबसे पूरा इंसान था, अपनी तमाम कमियों के बाद, उस पर भी आएंगे बाद में। उन्नीस सौ बावन में जनवरी से सितंबर तक फिर उन्होंने एक ब्रेक लिया और अब की बार एक बाइक टूर कर डाला पूरे साउथ अफ्रीका का, Argentina, Chile, Peru, Ecuador, Colombia, Venezuela, Panama, Florida, United and Florida भी गए, हाँ, यूनाइटेड स्टेट्स में। बहुत अब की बार जो गुस्सा देखा उन्होंने मतलब, और गरीब लोगों की जो स्थिति देखी, और रास्ते में एक कम्युनिस्ट परिवार मिला जिनका सब कुछ छीन लिया गया था, उनको जब देखा तो वो जो गुस्सा बना उनके मन में, और वो बहुत एक महत्वपूर्ण गुस्सा था जो उनको आगे के लिए बहुत एक उनके जीवन को दिशा देने वाला था। और एक बात याद रखिएगा कि चे तमाम रेवोल्यूशनरीज से तमाम मामलों में बहुत अलग है। मार्क्सिस्ट रेवोल्यूशनरीज दुनिया भर में मतलब वो बहुत पार्टीजन होते रहे हैं, पार्टी लाइंस पे चलते रहे हैं। चे एक ऐसा आदमी है जो अचानक से उसमें बोलता है कि तुम्हारा मेरी पार्टी का कॉमरेड होना जरूरी नहीं, अगर तुम्हारा हृदय दुनिया में कहीं भी अन्याय देखकर उबल पड़ता है तो तुम मेरे कॉमरेड हो। ये जो सॉलिडारिटी है, workers of the world unite, ये उसका जो उरूज है, ये उसका जो शिखर है, ये केवल चे कर सकते थे और चे ने ये किया। या जब वो कहते हैं कि सच्चा क्रांतिकारी प्रेम की सबसे उदात्त भावना से संचालित होता है, प्रेम, क्रांति में प्रेम देखना, मतलब माओ जब कहते हैं तो आप उनको थोड़ा सा जो फर्क है वो देखिए कि क्रांति मतलब कोई डिनर पार्टी नहीं है, क्रांति कोई कढ़ाईकारी नहीं है, क्रांति में बहुत कुछ होना है। चे जीते हैं वो दूसरा हिस्सा, लेकिन कहते क्या है कि सच्चा रेवोल्यूशनरी जो होता है, सच्चा क्रांतिकारी जो होता है, वो प्रेम की सबसे उदात्त भावनाओं से ही संचालित हो सकता है। और ये जीवन भर चे का रहा। खैर, लौटे उन्नीस सौ तिरपन में उन्होंने मेडिकल डिग्री पूरी की और चिकित्सक बने। सात जुलाई को अर्जेंटीना फिर छोड़ा और अब की बार साउथ और सेंट्रल अमेरिका के टूर पर निकले। इस बार वो Bolivia, Peru, Ecuador, Panama, Costa Rica, Nicaragua, Honduras और एल सल्वाडोर गए। This was his life changing tour. ये टूर लाइफ चेंजिंग क्या था, क्यों था? क्योंकि अगर आप उनके पत्र देखेंगे जो वो अपने परिवार को लिख रहे हैं, या जब आप उनकी मोटरसाइकिल डायरीज पढ़ेंगे जो किताब उन्होंने खुद लिखी, फिल्म भी आप देख ही सकते हैं, वो भी ठीक अडॉप्टेशन है, लेकिन मैं कहूँगा अगर संभव हो और अंग्रेजी जानते हो तो किताब पढ़ें। उस किताब की जो ध्वनि है अब वो लगातार बदल रही है।
उनके जो अपने इंटरेक्शन अपने परिवार के जो धनी सदस्य हैं मतलब अपना जो एक्सटेंडेड जो फैमिली है, उसके धनी सदस्य हैं, उनसे जो उनकी बातचीत है, अब वो लगातार बदल रही है। अब वो अमेरिकन एम्परलिज्म को देख रहे हैं। अब वो देख रहे हैं कि यूनाइटेड फ्रूट नाम की जो कंपनी थी, उसका मतलब उसने किस तरह से मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी से हम लोग उसको कंपेयर कर सकते हैं, कैसे उसने मतलब बॉन्डेड लेबर तक पहुँचा दिया था लोगों को, इंडेंचर्ड लेबर की स्थिति लाई थी लोगों को यहाँ से वहाँ ले जाना, कैसे सबकी ज़मीनें छीन ली थी। ये बाद में जब उन्नीस सौ उनसठ में वो क्रांति करेंगे तो जब अपने लैंड रिफॉर्म में वो कर कहेंगे कि एक हज़ार एकड़ से ज़्यादा की लैंड होल्डिंग्स किसी को अलाउड नहीं है, तब ये बात आपको याद आएगी। और यूनाइटेड फ्रूट के लिए जो उनके मतलब जो लिखा उन्होंने या अमेरिका के लिए, वो बहुत कुछ साफ करता है कि जो चे की समझदारी थी उस उम्र में वो बहुत अलग थी। We all know a word called banana republic. हम सब जानते हैं ना, बनाना रिपब्लिक कहा जाता है उन देशों को, मतलब जो दरअसल रिपब्लिक नहीं होते हैं, तानाशाही होते हैं, और वो भी किसी और के इशारे पे चलने वाली तानाशाही होते हैं। ये शब्द कहाँ से आया? ये शब्द साउथ अमेरिका से ही आया, दक्षिण अमेरिका से ही आया, लाटिन अमेरिका से ही आया, कि वहाँ पे उपनिवेशवाद का जो सबसे बड़ा हथियार था, ये फल बेचने खरीदने वाली कंपनियाँ थी जो वहाँ घुसी, जिन्होंने प्लांटेशंस लगाए और प्लांटेशंस लगाते लगाते उन्होंने पूरे सरकारों को कब्जा कर लिया। सबसे बड़ी जो कंपनी थी पहले वो बनाना में ही डील करती थी, वो केले के ही प्लांटेशंस लगाती थी, इसीलिए बनाना रिपब्लिक। खैर, यहाँ पे उन्होंने बहुत कुछ देखा। उन्नीस सौ तिरपन में ग्वाटेमाला पहुँचे, 24 दिसंबर वो तारीख, आज मैंने नोट्स ले लिए हैं तो ये अच्छा है, बहुत तारीखों में उलझता हूँ। अभी वहाँ पे मतलब उस समय के लाटिन अमेरिका में अंतिम जो निर्वाचित राष्ट्रपति थे, जो पॉपुलर राष्ट्रपति थे, जो जन इच्छाओं का प्रतिनिधित्व करते थे, जैकब आर्बेंज गुज़मैन, वहाँ पे उनकी सरकार थी और वो लैंड रिडिस्ट्रीब्यूशन मतलब जमीन के पुनर्वितरण के द्वारा, भूमि के पुनर्वितरण के द्वारा गरीबी की समस्या हल करने की कोशिश कर रहे थे। और उन्होंने इसके लिए Peruvian economist Hilda Gadesa Acosta को बुलाया था, जो उस समय लेफ्ट विंग का अमेरिकन पॉपुलर रेवोल्यूशनरी अलायंस था, उसके महत्वपूर्ण सदस्य थी। चे पहले वहाँ पे हिल्दा से मिले और हिल्दा से मिलने के बाद अर्बेंच की सरकार के और तमाम महत्वपूर्ण वामपंथी विचारकों वगैरह से बात की। बहुत सारे विचारक वहाँ पे रह भी रहे थे उस समय, जो पूरे साउथ अफ्रीका अमेरिका से जो निर्वासित थे अपने अपनी तानाशाहियों की वजह से, उन्होंने वहाँ शरण भी ली थी। तो एक बहुत वाइब्रेंट एक कल्चरल और स्टडी ग्रुप जैसा वहाँ पर बना। खैर, आ, लेकिन अमेरिका को इस बात से बहुत दिक्कत हो रही थी इस भूमि वितरण के कानून से और जैकब गडमैन के मदद करने की कोशिशों से गरीबों की, और उसके साथ साथ इतने सारे रेवोल्यूशनरी थियरिस्ट्स, अभी चे को बनना था लेकिन बहुत सारे बाकी लोग थे उनके वहाँ पर मौजूद होने से। So America did what it does. उन्होंने सरकार को डिस्टेबलाइज करने की कोशिशें शुरू की, पैम्पलेट तक बरसाए मतलब, और बहुत कुछ किया, पैसे दिए वहाँ पे, मतलब जो डिसेंटर्स थे और डिसेंटर्स मतलब जो जिनके व्यापारों को इससे फर्क पड़ रहा था। और finally they started even aggression. उन्होंने अन, अननेम्ड अनमार्क्ड हवाई जहाजों से बम बरसाए और फाइनली इवन लैंड एग्रेशन किया, और जिसके बाद अमेरिकन ने मजबूर किया कि प्रेसिडेंट आर्बेंज रिजाइन करें, इस्तीफा दें। चे इसके खिलाफ थे और भी बहुत सारे लोग खिलाफ थे, और इन लोगों ने तय किया कि ये रेवोल्यूशनरीज के साथ लड़ेंगे, लेकिन और कोई बहुत लड़ा नहीं। अब इसके बाद जो अरामास रेजीम आया उसने हमले करवाने शुरू किए, जो डिसेंटर्स थे, जो रेवोल्यूशनरीज थे। चे के ऊपर दो तीन बार हमला हुआ, हिल्डा गिरफ्तार की गई और चे ग्वेरा ने अर्जेंटीनी जो दूतावास था वहाँ पे शरण मांगी, शरण इनको मिली भी। और फाइनली मतलब, लेकिन इस बात ने अब चे का जो जीवन इसके बाद का था उसको निर्धारित कर दिया था। चे को किस दिशा में जाना था अब इसमें कोई शक नहीं बचा था। अमेरिकन इंपीरियलिज्म, अमेरिकी साम्राज्यवाद के खिलाफ उनकी जो नफरत थी पहले से थी, अब उसको हमेशा के लिए स्थापित हो जाना चाहिए था। पर इन सबसे ज्यादा बड़ी बात, बहुत बड़ी बात, अब चे को पूंजीवाद के खिलाफ ही हमेशा के लिए तैयार हो जाना था। उनको पूंजीवाद में किसी वेलफेयरिज्म की, किसी लोक कल्याण की संभावना है उसका खत्म हो जाना था, उस संभावना का ही खत्म हो जाना था। खैर उन्नीस सौ चौवन में उनको नो हार्म पास मिला, वादा मिला, एक डिप्लोमेटिक राजनयिक सुरक्षा कवच मिला कि आप छोड़ सकते हैं, आपको कोई हानि नहीं पहुंचानी जाएगी, और वो ग्वाटेमाला से मैक्सिको चले गए। अब यहाँ से चे के जीवन का दूसरा फेज शुरू होना था। क्रांतिकारी तो चे मैक्सिको बन के पहुँचे थे, लेकिन यहाँ पे उनको निको लोपेज और तमाम और सारे जो क्यूबन एक्सेल्स थे, मतलब जो क्यूबन लोग जो क्यूबाई जो निर्वासित थे वो मिले। निदा निको लोपेज ने उनको राउल और फिदेल कास्त्रो से मिलाया, और अब अचानक से चे ग्वेरा को फिदेल कास्त्रो और क्यूबन आंदोलन का आजीवन हिस्सा बन जाना था। उन्नीस सौ पचपन में हिल्दा से उन्होंने शादी की, छप्पन में बेटी हुई। खैर चे ने जो मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज थी 26 जुलाई मूवमेंट की, 26 जुलाई आंदोलन की, उसकी तैयारियों में भी हिस्सा लिया और हमला किया। मैक्सिको से एक ग्रैंडमा नाम की बोट गई, बहुत छोटी सी बोट थी, उसमें केवल बयासी लोग थे जिन्होंने बतिस्तास की फोर्सेस पे हमला किया। उस बोट पे देर वर 82 पीपल, और उन 82 में एक चे ग्वेरा भी थे।
इसमें से 82 में से अगर मुझे ठीक ठीक याद है तो केवल 32 ज़िंदा लौटे थे, बाकी लोग उस हमले में मारे गए थे। बतिस्तास ने ज़्यादातर को तो मतलब वो उतरते ही मारे गए, बहुत लड़ाई ठीक से उनको समय नहीं मिला, उतने हथियार और संसाधन भी नहीं थे। बाकी जो भी पकड़े गए उनको बहुत बेरहमी से मारा और इन लोगों को लौटना पड़ा। कास्त्रो भी, दोनों कास्त्रो भाई भी बचे, फिदेल भी, चे भी बचे, और ये लोग भागे नहीं, ये लोग लौटे नहीं। चे के जीवन की आपको ये बात फिर बार बार दिखती रहेगी कि चे कभी भागे नहीं। बोलीविया हो, कांगो हो, मतलब वो केवल एक जगह कांगो है जहाँ से उनको छोड़ने पर मजबूर किया गया, पर भागे तो खैर वो वहाँ से भी नहीं। तो और अब ये लोग हिल्स में घुसे और वहाँ पे इन लोगों ने बहुत सारा एक सपोर्ट बेस बनाया। रिब, रेडियो रिबेल्दा नाम का एक बनाया, मतलब जो रवांडा रेडियो की एक उल्टी जो आती है उसके खिलाफ अगर आप कभी देखेंगे तो आपको बहुत ही मतलब शानदार लगेगा ये रेडियो रिबेल रेडियो का जो कॉन्सेप्ट जो ये लोग बताते रहे लोगों को। तो बतिस्तास ने क्या किया कि उन्होंने मतलब जो भी लोग इस 26 जुलाई मूवमेंट के साथी हैं उनको डराने की और उनकी हत्या करने की कोशिश की, जिससे मतलब लोग डरें। और यहाँ पे हम लोग चे के जीवन का एक और फेज देखते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण फेज है, जो उनके बायोग्राफर्स ने बार बार इशारा किया है। एक बेहद निर्मम चे, मतलब एक ऐसे चे जो बहुत साहसी और निर्मम। I know it, मतलब मैंने कहा ना कि जब सार्त्र ने कहा सबसे पूरे आदमी, तो उन्होंने ये नहीं कहा कि पूरे आदमी, सबसे पूरे आदमी जितना पॉसिबल है हो पाना। तो जब मैं निर्मम कह रहा हूँ तो ये कोई ऑफ हैंड नहीं है, ये कोई चूक नहीं है। साहस का मतलब दरअसल दुस्साहस कहिए, चे का जो स्तर था वो ये था कि मतलब लोग याद करते हैं कि एक उनका जब गुरिल्ला साथी लड़ते हुए मतलब उसको गोली लगी और चे की गन्स जाम हो गई थी, और उसके बावजूद वो दौड़े और बतिस्ता के गार्ड्स की हिम्मत नहीं हुई इस आदमी को दौड़ता देखते हुए, मतलब उनके मुँह खुले रह गए और इन्होंने अपने साथी को वो हाथ में उठा के वो दूसरी तरफ कूदे उसको बचाने के लिए। तो एक तरफ साथियों के लिए स्तरीय, दूसरी तरफ जो डेजर्टर्स थे, अगर कोई छोड़ के भाग रहा है या पार्टी के अंदर जो मुखबिर हो गया डर के, घबरा के, लालच के, किसी भी वजह से, उनके साथ बेहद निर्ममता। उनके तमाम बायोग्राफर्स एक घटना की याद करते हैं कि एक जो इन्फॉर्मर था जिसकी वजह से बहुत सारे साथी मारे भी गए थे और भी मारे जा सकते थे, जब उसके बारे में ये लोग सोच रहे थे कि क्या किया जाए और अभी बातचीत चल रही थी, तब तक उसी इन्फॉर्मर ने, उसी मुखबिर हो गए पुराने दोस्त ने कहा कि मतलब मेरी यातना को बढ़ाओ मत, मुझे आ, मार दो, मुझे जल्दी मार दो। चे उठे और उन्होंने उसकी एक ईयर लोब पे मतलब गन रख के मार दी और बाकायदा उसको नोट किया। मैं डॉक्टर नहीं हूं तो ये बात हमेशा भूल जाता हूं, लेकिन मुझे ये बात सिहराती है कि and means I took the the temporal something something as the gun point and this point as the exit point and so on and so on.
ये उसके बाद मतलब जितना डिटैचमेंट से उन्होंने लिखा कि वो मतलब किसी को सजा देने की बात नहीं कर रहे हैं, वो एकदम डिटैच्ड। तो उनके बायोग्राफर्स ने लिखा कि मतलब this act so violent in nature basically proves how detached he was with the violence, कि हिंसा की ये घटना ये भी साफ करती है कि वो हिंसा से कितना अलग थे, वही हिंसा के बीच में होते हुए भी। आपको ये बात समझने में थोड़ी शायद दिक्कत हो, लेकिन कभी और इस पे बात करेंगे। और भी जब फ्रेंच फैना के हवाले से, सस्योर के हवाले से, अमिलकार काब्राल के हवाले से, तब ये बात करेंगे कि हिंसा के बीच में होना और इस तरह से डिटैच्ड होना क्या होता है। खैर उन्नीस सौ अट्ठावन लेट समर तक मतलब इन लोगों ने काफ़ी सारी ज़मीनें कब्जा कर ली और लास मर्सिडीज पे मतलब जो 10 दिन से ज़्यादा लंबी लड़ाई हुई और क्यूबन सेना को जो वहाँ से पीछे हटना पड़ा, क्योंकि क्यूबन सेना जो थी वो मतलब एक तानाशाह की सेना है, उसके पास एक तो लड़ने के लिए मोराल ही कितना है, दूसरे ये पहाड़ों में लड़ाई है जिनको गुरिल्ले जो थे वो अपने एकदम मतलब घर की तरह जानते थे कहाँ से निकलना है कहाँ से जाना है। आप ये देखें कि चंबल तक को कंट्रोल करने में कितने साल लग गए भारतीय सेना को, क्योंकि बीहड़ वैसे ही इलाके हैं। अब आप हिल पे लड़ रहे हैं जो बीहड़ से भी ज़्यादा बीहड़ है, तो फिर क्या होना था ये कहने की बात नहीं। और क्यूबन आर्मी ने सीज फायर माना, संधि मानी, और ये बहुत अगेन एक फिर से एक बहुत महत्वपूर्ण बात थी। संधि आप तब करते हैं जब आप सामने वाली जो फोर्स है, सामने वाली जो ताकत है, आप उसको लगभग अपने बराबर मान लेते हैं, आपको स्वीकारें या ना स्वीकारें। और जब उन्होंने निगोशिएटर्स भेजे कास्त्रो को, तब तक गुरिल्ला सेनाएँ वापस हिल्स में घुस गईं और क्यूबन सेना को लौटना पड़ा, बतिस्ता को लौटना पड़ा। ये बतिस्ता के अंत की शुरुआत थी। ये चे, कास्त्रो और क्यूबन क्रांति, क्यूबन नए इतिहास की शुरुआत थी और ये बतिस्ता के अंत की शुरुआत थी। इसी बीच मतलब गुएरा क्या कर रहे थे, चे जो पूरा सप्लाईज का जो नेटवर्क है और मेडिकल फैसिलिटीज है, ये चे देख रहे थे। और साथ ही जो अशिक्षित लोग थे हिल्स में, जो गरीब साथी थे और बाकी भी लोग, वो आ, आ, उनको पढ़ा भी रहे थे, उनको बेसिक चीजें भी बता रहे थे। उन्नीस सौ अट्ठावन लेट दिसंबर में चे ग्वेरा ने लास विलास प्रोविंस को लगभग जीत लिया था और ये बहुत महत्वपूर्ण प्रोविंस था। दरअसल फिदेल ने उसको उनको एक काम भी दिया था कि लास विलास को दो हिस्से में बांट देना है, कि मतलब इसको आपको अपनी गुरिल्ला टैक्टिक्स से ऐसे करना है कि बतिस्तास के जो फोर्सेस हैं वो एक से दूसरे हिस्से में मूव ना कर पाए। और ये तो छोड़िए ही, चे ने इसके आगे बहुत आगे बढ़ के पूरा ही लगभग कब्जा कर लिया था और सांता क्लारा जो लास विलास की जो राजधानी थी उस पर भी हमला कर दिया। और संख्या में वन टू टेन का रेशियो था मतलब बतिस्ता की जो सेना थी, अगर उनके पास सौ थे तो उनके पास दस थे, लेकिन सांता क्लारा को भी आ, कब्जा कर लिया। और ये जो दिन है, ये सबसे जो शानदार दिन है, इसके बाद बतिस्ता का जो बतिस्ता जो है, ये सुनने के बाद उसको समझ में आ गया कि अब नहीं कुछ कर पाएँगे और वो भाग गया डोमिनिकन रिपब्लिक। एक जनवरी चे उनके बॉडीगार्ड पैम्बो और बाकी साथी हवाना में घुसे। आठ जनवरी फिदेल आए, एक अद्भुत स्वागत। उन्नीस सौ उनसठ में जनवरी टू जून मतलब तक फिर से चे को वही काम मिला जिसके लिए वो जाने गए थे कि जितने भी सेना में बतिस्तावादी थे, जो बतिस्ता समर्थक थे, उनको पर्च करना, पुलिस से उनको निकालना, और चे ने फिर से ये काम बेहद निर्ममता लेकिन बेहद डिटैचमेंट से निभाया। पूरी दुनिया में निंदा भी हुई इन ट्रायल्स की, लेकिन उसके बारे में मतलब आप चे को खुद ही पढ़िएगा। उन्नीस सौ उनसठ में क्यूबन सरकार ने बाकायदा नोट जारी करके चे को सिटीजन बाय बर्थ डिक्लेयर किया। यह ऐसा बड़ा सम्मान है मतलब जिसको हासिल करना मुझे लगता है बहुत बार कि कैसे मतलब कोई इस हद तक पहुँच सकता है। खैर, इसके बाद चे को इंडस्ट्रीज मिनिस्टर बनाया गया, साथ ही नेशनल बैंक का प्रेसिडेंट बनाया गया और उन्होंने बहुत सारे उसमें काम किए जिसमें लैंड रिफॉर्म सबसे बड़ा था कि उन्होंने कहा कि इंडिविजुअल लैंड होल्डिंग एक हज़ार एकड़ से ज़्यादा नहीं हो सकती और इसके अगर ऊपर कोई है तो ये लैंड छीन ली जाएगी और लोगों को बांट दी जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने एक दूसरा निर्णय लिया और जो क्यूबा के अब तक मजबूत बने रहने में, ताकतवर बने रहने में बहुत बड़ा, बहुत बड़ी भूमिका निभाता है, वो ये है कि उन्होंने कहा कि फॉरेनर्स को क्यूबा में प्लांटेशंस लगाने की अनुमति नहीं। उन्नीस सौ उनसठ में कैस्ट्रो ने चे को बहुत सारी ट्रेड डील्स निगोशिएट करने के लिए भेजा। चे का बहुत तो विश्वास था मतलब, और क्यूबन्स तो खैर उन पे करते ही थे। कास्त्रो का जो अद्भुत विश्वास था वो Morocco, Sudan, Egypt, Syria, Pakistan, Bharat, Sri Lanka, Burma, Thailand, Indonesia, Japan, Hong Kong, Singapore, Yugoslavia और ग्रीस गए। इसके बाद कुछ बदमाशियाँ लोग करते हैं कि मतलब लोग ये कहते हैं कि चे को कास्ट्रो ने इसलिए भेजा था कि अपनी स्थिति को कंसोलिडेट कंसोलिडेट कर सकें, लेकिन इसके पीछे कोई आ, आ, सच नहीं है। मतलब इसके बाद आप जो जो जिम्मेदारियाँ दी फिदेल ने चे को, अगर आप वो देखेंगे तो आपको वो समझ में आएगा। खैर, तो ये जो लैंड रिफॉर्म था उससे जो पुराने लैंडलॉर्ड्स थे उनको तो दिक्कत होनी ही थी, वो रिजेंटमेंट थोड़ा था भी। चे ने इस बीच अपनी किताबें भी लिखी, बहुत सारे कुछ चे की हत्या करने की भी कोशिश की गई।
1960 आते आते America full fledged anti Cuba कर चुका था। उसने जो क्यूबा की सबसे बड़ी कैश क्रॉप थी शुगर केन और उससे बनी हुई चीनी, उसको इंपोर्ट करने से मना कर दिया, बहुत घटा दिया। आ, आ, एक और नेशनल बैंक के प्रेसिडेंट के बतौर चे ने मतलब अपनी जो डिसडेन दिखाया मनी के लिए, वो भी एक बहुत महत्वपूर्ण है। मतलब आप जानते हैं कि जो भी नेशनल बैंक का प्रेसिडेंट होता है जनरली, या मतलब रिजर्व बैंक का गवर्नर जैसे अपने यहाँ नोट वो साइन करता है, और उन नोट्स के सिग्नेचर पे मतलब ये सैक्रेड जैसी बात है कि आप पूरा नाम साइन करेंगे। और अर्नेस्टो गुएरा जिनका नाम था, गुएवारा भी बहुत लोग कहते हैं, उन्होंने नोट पे साइन किया छे, जो दरअसल उनका नाम भी नहीं था, जो उनका तखल्लुस भी नहीं था, जो धैर्य बस ऐसे ही पड़ गया था। तो ये भी एक बहुत मज़ेदार मतलब मुझे बात रखती है। खैर 1961 आते आते चे ने लैंड रिफॉर्म्स के साथ साथ एजुकेशनल रिफॉर्म्स भी शुरू किए, जिसका बहुत महत्वपूर्ण हम देखते हैं परिणाम। आज एनएचएस भी मतलब क्यूबन डॉक्टरों को बुलाने पर मजबूर है। क्यूबा की लिटरेसी रेट्स हैं जो वो एकदम शूट किया उन्होंने, काफ़ी तेजी से ऊपर गए। इसके बाद बे ऑफ पिग्स एक होता है, मतलब 1400 से ज़्यादा क्यूबन जो निर्वासन में रह रहे थे, जो एंटी कम्युनिस्ट थे, जो एंटी फिदेल थे, जो एंटी चे थे, उन लोगों ने मतलब आ, हमला करने की कोशिश की, आ, आ, जिसको बे ऑफ पिग्स कहते हैं, और उनको बाकायदा यूएस ने ट्रेन किया था, फ्लोरिडा में छिपे ही हुए थे वो, और आए। लेकिन चे की जो ट्रेनिंग थी, और इस बात को सीआईए भी मानता है कि चे ने जिस तरह से मिलिट्री ट्रेनिंग दी थी अपने फाइटर्स को कि उनको मतलब तुरंत हराया और almost all of them were slaughtered. इसके बाद मिसाइल क्राइसिस हुई और बहुत कुछ हुआ, आपको जानते हैं। सोवियत यूनियन से दोस्ती की और उन्होंने कहा कि मतलब क्यूबन सॉइल पे अपने बैलिस्टिक मिसाइल आप लगा दें, और क्रुश्चेव तब राष्ट्रपति थे, उन्होंने माना भी। और जब एक अमेरिकी प्लेन ने देखा तो उसके बाद बहुत नेवल ब्लॉकेट किया। नेवल ब्लॉकेट के बाद मतलब the world has come closest to a nuclear war only then. खैर तिरसठ में चे को एक और बेटी होती है। फिर तिरसठ में ही अर्जेंटीना में एक रेवोल्यूशनरी ग्रुप भेजते हैं, जो लोग मतलब वहां पे गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश कर रहे थे। 1964 पूरा का पूरा फिर से चे घूमते रहे, खासतौर पे अफ्रो एशिया, और उन्होंने काफ़ी मतलब कोशिश की कि मतलब दुनिया भर को ये सिखाएं सोशलिज्म और आर्म्ड रेवोल्यूशन। <coughs> उन्नीस में उनका एक सबसे जो मशहूर भाषण है यूनाइटेड नेशंस में, वहाँ पर एक बहुत इम्पैशंट एक घंटे की भाषण क्यूबा के प्रतिनिधि के बतौर कभी आप सुनिए, और इस भाषण के बीच उनके ऊपर दो बार जानलेवा हमले की कोशिश की गई। नॉर्थ कोरिया गए, उसके बाद अरब में गए, आयरलैंड गए। आयरलैंड में उनका बड़ा प्यारा किस्सा है कि जब वहाँ के मंत्री ने पूछा कि आपके तो आपका परिवार तो आयरिश मूल का है, तो बोले कि मैंने पहले सोचा कि बताऊँ, फिर मुझे लगा कि ज़्यादा ढूंढे तो कहीं यह पता चल जाए कि भेड़ चुराते थे या घोड़े लूटते थे, तो मैंने मतलब ज़्यादा बात नहीं की। बहुत ह्यूमरस पत्र है उनका अपने पिता को। चे की जो सबसे बड़ी बात प्रभावित करती है ये ह्यूमर, मतलब ये हमेशा एक जो संभावना है। 1965 में लौटे और सरकार को कहा, फिदेल को कहा कि अब उनके जाने का वक्त आ गया है। उनका जो विश्वास है, उनका जो सपना है पूरी दुनिया में क्रांति का है। उसके बाद चे बहुत दिन तक परदेश से गायब रहे, पता नहीं चला कहाँ है। दरअसल पता था, मतलब अमेरिका को पता था कि वो कांगो में क्रांति की कोशिश कर रहे हैं, बट बहुत सारे कारणों से हो नहीं पाया। अमेरिका उनके सारे मैसेजेज इंटरसेप्ट कर रहा था। कांगो से वहाँ पे तंजानिया होते हुए, दार सलाम होते हुए मतलब निकले, क्यूबन एम्बेसी में शरण ली। उन्नीस में फिर मतलब यूरोप और तमाम जगह होते हुए वो क्यूबा लौटे, कास्त्रो से मिले, बेटे और बच्चों से मिले, और वहाँ से फिर वो साउथ अमेरिका चले गए, अर्जेंटीना, उरुग्वे, पराग्वे, ब्राज़ील और फाइनली बोलीविया, जहाँ उन्होंने एक और क्रांति की कोशिश की। ये आखिरी कोशिश थी। मार्च महीने में उन्नीस सौ सड़सठ में उन्होंने बहुत सफल हमले किए और तमाम सफल हमले किए बोलीविया के तानाशाह की सेना पे। लेकिन सड़सठ आते आते चूँकि सीआईए ने पूरी ताकत झोंक दी थी और रोड्रिक्स नाम का एक अपना सीआईए एजेंट भी भेज दिया था जो बोलीवियन आर्मी को असिस्ट कर रहा था, और उनके तीन चार बटालियंस ने घेर लिया। ये आखिरी बार जब किसी को आ, किसी ने देखा था चे को, तो ये वो वक्त था। उनके बॉडीगार्ड और 26 जुलाई मूवमेंट में ही जब पहली बार ग्रैंडमा से हमला किया था उन्होंने, उनके तब के साथी पैम्बो, पैम्बो का मैं असली नाम हमेशा भूल जाता हूँ, पैम्बो ही उनको कहा जाता है, जो आजीवन बॉडीगार्ड रहे, जो बोलीविया में भी उनके साथ गए, उनको और बाकी साथियों को लौटने के लिए बोल चुके थे छः आठ अक्टूबर को घिरे, पकड़े गए। सीआईए जानती थी कि मतलब उनको जिंदा पकड़ना ज़्यादा बेहतर है मार देने से, तो उनको जिंदा ही रखा। फिर बोलीवियन तानाशाह ने लेकिन मतलब उनको अगले दिन एग्जीक्यूट करने को कहा। और ये जो एक होती है, एक जो ताकत होती है कि जब उनको लेके गई बोलीवियन आर्मी और उन्होंने बताया कि तुमको मार देने की बात सोच रहे हैं, are you afraid और you thinking about your immortality, तुम डरे हुए हो या अपनी अनश्वरता के बारे में सोच रहे हो? चे का जवाब था, मैं क्रांति की अनश्वरता के बारे में सोच रहा हूँ। जब बंदूक निकाली तो चे दहाड़े, शूट कवर्ड, गोली मारो कायर, तुम केवल एक इंसान को मार सकते हो, you can only kill a man. चे साबित सही सही साबित हुए अपनी बात में, एक इंसान भी दरअसल नहीं मरा। चे अब जीते हैं मतलब दुनिया भर में बेहतर दुनिया के सपने देखने वाले आंखों में जीते हैं। मतलब अब तो चे आपको बार्स में मिल जाएंगे, पब्स में मिल जाएंगे, गुरिल्ला पहाड़ियों पर मिल जाएंगे, केरल की किसी पिछड़ी किसी पिछली गली के मतलब भूले बिसरे गांव में मतलब मिल जाएंगे। चे आपको अब वहाँ वहाँ मिलते हैं जहाँ कभी इन लोगों ने सोचा नहीं होगा। तो इसी बानवेवीं जन्मदिन पर, बानवेवीं बरसी पर चे को क्रांतिकारी सलाम। वीडियो देखें, बाकी उनके ऊपर बात करूंगा, उनकी जो फिलॉसफी है, पॉलिटिकल फिलॉसफी, उस पर लंबी बात करूंगा, उनका न्यू मैन का सपना क्या था। पर आज के लिए बस उनकी स्मृतियां, उन्हें लाल सलाम।